हेलो फ्रेंड, स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल professional beauty world में। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए लेकर आ गई हूँ क्विक bridal makeup लुक। मतलब कितनी फास्ट और कितनी जल्दी ये bridal makeup लुक हो जाएगा, आप देखते रहिए। और देखिए मैंने इसमें हैंड्स का यूज़ ज़्यादा किया है क्योंकि ब्रशेज़ वगैरह का अगर हम ज़्यादा यूज़ करते हैं तो थोड़ा टाइमिंग हो जाता है, तो मैंने हाथ का ज़्यादा यूज़ किया है। मैं आपको बता रही हूँ step by step कि किस तरह से हमें बिल्कुल जल्दी से मेकअप कर देना है। सो यहाँ पर मैंने क्लीजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग कर दिया है और प्राइमर लगाकर मैंने उसको सेट होने के लिए छोड़ दिया है। और प्राइमर सेट होगा तब तक हम आईब्रो फिल करेंगे। आईब्रो फिल करने के लिए आप फ्लैट ब्रश यूज़ करेंगे और फ्लैट ब्रश से मिड में शेड सबसे पहले पुट करेंगे और उसके बाद में इसको अच्छे से ब्लेंड कर देंगे। हमारा प्राइमर सेट हो चुका है। प्राइमर सेट होने के बाद में जहाँ भी प्रॉब्लम है, इनके फेस पर बहुत ज़्यादा रेडनेस थी तो मैंने ग्रीन करेक्टर यूज़ किया है। और जहाँ पर भी थोड़ा सा भी आपको डार्क एरिया लग रहा है, पिगमेंटेशन है, वहाँ पर आप ऑरेंज करेक्टर यूज़ करेंगे। तो जहाँ जहाँ थोड़ा डार्क एरिया था वहाँ पर मैंने ऑरेंज करेक्टर यूज़ किया है और उसको अच्छे से आप ब्लेंड कर देंगे। ब्लेंड हमेशा लाइट कलर पहले करेंगे और डार्क कलर बाद में। उसके बाद में मैं यूज़ कर रही हूँ डर्मा का कंसीलर है और इसको हम पूरे फेस पर अप्लाई कर देंगे। सेम मैंने इनके स्किन टोन का लिया है, एग्जैक्ट स्किन टोन का आपको लेना है। और आ, हम कोई फाउंडेशन यूज़ नहीं करेंगे, इसी से हम आज मेकअप करेंगे। और आप देखिएगा, आपने पहले भी रिज़ल्ट देखा होगा, फ़ोटो मैंने डाली है कैसा मेकअप लुक हुआ है और फाइनल लुक आप देखना किस तरह से कितनी अच्छी हमारी ब्राइड लग रही थी और काफ़ी खुश थी। तो जब देखिए फाउंडेशन आपको जल्दी में अप्लाई करना हो तो फाउंडेशन हमेशा आप ब्रश से अप्लाई करें या फिर आप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छे से हमारी और काफ़ी जल्दी से इजी हमारी एप्लीकेशन हो जाती है। सो, जब भी आपको जल्दी हो तो आप या तो ब्रश से या फिर आप ब्यूटी ब्लेंडर से फाउंडेशन अप्लाई करेंगे। उसके बाद में ये जो मैं शेड ले रही हूँ तो ये मैंने एग्जैक्ट इनके स्किन टोन का शेड लिया था और उसी में मैंने थोड़ा आइवरी मिक्स किया है और इनकी स्किन टोन से टू टोन लाइटर मैंने शेड बनाया है और उसको मैं इनके हाईलाइटिंग पॉइंट्स पर अप्लाई कर रही हूँ। आपको हमेशा नेक का, ईयर्स का ध्यान रखना है, कोई भी जगह छूटना नहीं चाहिए। जो क्लाइंट्स के ओपन एरिया होते हैं वहाँ पर हमें फाउंडेशन अप्लाई करना है ताकि इवन स्किन टोन नज़र आए, क्योंकि कलर हमने अगर थोड़ा लिफ्ट किया है ना तो ज़रूरी है कि इवन स्किन टोन नज़र आए। नेक पर, ईयर्स पर, सभी जगह हमें फाउंडेशन अप्लाई करना है। अभी देखिए हमारी ब्लेंडिंग हो चुकी है। ब्लेंडिंग आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। और अभी हम ब्रश से पाउडर नहीं लगाएंगे, पाउडर के लिए हम ब्यूटी ब्लेंडर का ही यूज़ करेंगे और इसी से आपको जल्दी से इसको सेट कर देना है। मेरी dulhan को बहुत ज़्यादा जल्दी थी, इसीलिए बहुत ही क्विक मैंने मेकअप किया था। video मैंने थोड़ा फास्ट किया है क्योंकि बहुत बड़ा हो जाएगा।
इसलिए। और देखिए पूरे जो भी हमारा बेस जहाँ जहाँ हमने अप्लाई किया है उसे हमें लॉक कर देना है। और देखिए गाइज़, इसमें मैं आपको बता रही हूँ आई शेडो भी आपको कितनी जल्दी से अप्लाई होगा। मैंने, आपने नोटिस किया कि जब मैंने फाउंडेशन लगाया था, कंसीलर लगाया था, उसी समय मैंने क्लाइंट के आई बेस के लिए भी मैंने वही कंसीलर ही यूज़ कर लिया था, तो मेरे को यहाँ पे एक्स्ट्रा टाइम नहीं देना पड़ा। तो अगर आपको ऐसे में जल्दी है ना तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। और उसके बाद में मैंने पिंक शेड लिया है, उससे मैंने कॉन्टोर एरिया पर थोड़ा सा पिंक शेड दिया है। उसके बाद में नीचे मैंने रेड शेड लिया है और रेड शेड को मैं पूरा जो लिड है वहाँ पर बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड करते हुए दूँगी। सिर्फ डिपॉजिट नहीं करेंगे, वहाँ हमें इसे ब्लेंड करना है क्योंकि हमें नेचुरल आई मेकअप लुक चाहिए। और उसके बाद में आपको बस गोल्डन शिमर लेना है और हाफ क्रीज़ पर इसको पुट कर देना है। और जो हमारी क्रीज़ लाइन बन जाती है जब हम शिमर अप्लाई करते हैं, उसको आपने ब्लेंड कर देना है। ब्लेंड करने के बाद में मैंने यहाँ पर पहले लैशेज़ अप्लाई कर दी थी। वैसे मैं हमेशा लाइनर लगाती हूँ, उसके बाद लैशेज़ लगाती हूँ और फिर एक बार लाइनर लगाती हूँ। लेकिन आज ये, ये लुक, ये जो बेस मैंने बनाया है, मुश्किल से मुझे पंद्रह मिनट लगी होगी। तो देखिए गाइस, इसमें मैंने लाइनर बाद में अप्लाई किया है, मस्कारा अप्लाई कर दिया है और ये लिपस्टिक मैंने ली है रेड कलर, ये है मैबलिन सुपर स्टे की लिपस्टिक है, शेड है एम्बिशियस और काफ़ी अच्छा शेड्स है ब्राइडल के लिए ये वाला। सो आप अगर ब्राइडल के लिए कोई शेड लेना चाहते हैं तो आप ये वाला शेड ले सकते हैं। कॉन्टोर मैंने स्किप कर दिया है क्योंकि टाइम का बहुत ज़्यादा इशू था। और ब्लशर मैंने अप्लाई किया है और हाइलाइटर हमें अप्लाई कर देना है। हाइलाइटर लगाते ही शाइनिंग आप देख सकते हैं। हाइलाइटर मैंने यूज़ किया है फॉरएवर फिफ्टी टू का ट्विंकल करके हाइलाइटर आता है, वो मैंने यूज़ किया है। और फाइनल लुक आप देख सकते हैं कितनी जल्दी से हमारा मेकअप हो चुका है। बहुत ही glossy makeup हुआ था, काफ़ी पसंद।